So guys Airtel Xstream fiber को यूज करते करते मुझे 15-17 दिन कंप्लीट हो चुके हैं। इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं मुझे क्या क्या प्रॉब्लम देखने को मिली है मेरे Airtel XStream fiber के अंदर, अभी उसकी स्पीड कितनी आती है और आपको कौन सी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, क्या उसकी अच्छी बातें हैं। सो अगर आप Airtel XStream fiber लगवाने के बारे में सोच रहे हैं तो इस वीडियो के अंदर आपको सब कुछ पता लगने वाला है। So let's start. Guys Airtel Xstream fiber की जो Installation थी और उसके जो Speed Test था स्टार्टिंग का डे वन का, उसकी मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूं। उसके अंदर मुझे क्या प्रॉब्लम देखने को मिली है आप मेरे चैनल के अंदर जाकर वो वाली वीडियो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मैं लिंक डाल दूंगा। तो अब बात करते हैं Airtel XStream fiber के रिव्यू के बारे में। मुझे 15-17 दिन कंप्लीट हो चुके हैं। गाइस सबसे पहले अगर मेरे प्लान की बात करें तो यहाँ पर मैंने अट्ठाईस सौ उनतीस रुपये पे करे थे, जो कि तीन मंथ का प्लान होता है सात सौ निन्यानवे वाला। इसकी खास बात यह है कि इसके अंदर आपको Installation राउटर बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। ये मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है मेरी दूसरी Installation वाली वीडियो में। इस वीडियो के अंदर आपको रिव्यू देखने को मिलने वाला है। गाइस सबसे पहले आती है स्पीड की बारी। अगर आपके पास जो मोबाइल है, लैपटॉप है या फिर आप जिस भी डिवाइस में ये कनेक्ट करना चाहते हो Airtel XStream fiber को, उसके अंदर डबल बैंड का सपोर्ट नहीं है, यानी कि सिर्फ 2.4 गीगा का सपोर्ट है, तो आपको कम स्पीड देखने को मिल सकती है। बट अगर आपका डिवाइस 5 गीगा बैंड को भी सपोर्ट करता है तो आपको ज़्यादा स्पीड देखने को मिलेगी। जैसा कि जो मेरा प्लान है 100 एमबीपीएस का, तो आपको 120 एमबीपीएस की स्पीड भी देखने को मिलेगी अगर आपका मोबाइल या फिर आपका डिवाइस 5 गीगा बैंड को सपोर्ट करता है। बट अगर आपका बैंड सपोर्ट करता है ओनली 2.4 गीगा को, तो यहाँ पर आपको कम स्पीड देखने को मिलेगी अगर आपका प्लान ज़्यादा भी हुआ तो। बट गाइस यहाँ पर एक अच्छी चीज़ है, अगर आपके पास लैन केबल है, जो इसके एक साथ भी एक लैन केबल मिलती है, उसकी मदद से आप इसकी स्पीड को बढ़ा सकते हो, चाहे आपका 2.4 गीगा वाला ही बैंड क्यों ना हो। इससे आपकी स्पीड 100 एमबीपीएस या उससे थोड़ी सी कम हो जाएगी, बट उससे ज़्यादा हो जाएगी जितनी आपको पहले 2.4 गीगा के अंदर मिल रही थी। तो आप लैन केबल से अपनी यहाँ पर स्पीड को बढ़ा सकते हो। तो ये दिक्कत आपको देखने को मिल जाती है, ये आपको सभी वाईफाई के अंदर देखने को मिलेगी, चाहे वो कोई भी हो। गाइस Airtel XStream fiber के अंदर जो मुझे सेकंड दिक्कत देखने को मिली वो है कई बार ये ऑटोमेटिकली ही डिस्कनेक्ट हो जाता था, बट ये काफी कम बार ही हुआ है, एक दो बार ये डिस्कनेक्ट हुआ है। यानी कि जो पासवर्ड पहले भर रखा था वो ऑटोमेटिकली हट जाता था, उस पासवर्ड से वो कनेक्ट नहीं होता था। तो गाइस इसका मुझे पासवर्ड फिर चेंज करना पड़ता था कनेक्ट करवाने के लिए। बट ऐसा सिर्फ 5 गीगा वाले बैंड के अंदर होता था, 2.4 वाला बिल्कुल सही काम करता था। एक दो बार गलती से वो डिस्कनेक्ट हो जाता था, उसके बाद वो काम नहीं करता था। तो इस वजह से मुझे फिर से पासवर्ड चेंज करना पड़ता था राउटर का, उसके बाद ये फिर से कनेक्ट हो जाता था। तो सिर्फ एक दो बार ही ऐसा हुआ है, बाकी सब ठीक है। गाइस जो तीसरी प्रॉब्लम है यहाँ पर मुझे देखने को मिली है, मेरा जो प्लान है वो है 100 एमबीपीएस का। तो कई बार अगर आप स्पीड चेक करोगे, जैसे कि काफ़ी सारी ऐप और वेबसाइट हैं Speed Test करने की, तो वहां पर आपको जो डाउनलोडिंग की स्पीड है वो तो ज़्यादा दिखा देगा, पर कई बार अपलोडिंग की स्पीड वो काफ़ी कम दिखाता है। बट गाइस रियल में उसकी स्पीड ज़्यादा ही होती है। बट मैंने कई बार चेक किया है कि अपलोड की स्पीड सेम नहीं दिखाता है। बट गाइस वो जो स्पीड कम दिखाई है अपलोड की, वो कुछ बार ही दिखाई है, मोस्टली टाइम वो ज़्यादा ही स्पीड दिखाता है। तो आपके पास 5 गीगा बैंड का सपोर्ट होना चाहिए आपके डिवाइस के अंदर, तो आपको ज़्यादा स्पीड देखने को मिल जाएगी, या फिर आप लैन का भी यूज कर सकते हैं। तो गाइस मोस्टली लगभग सही रहती है इसकी स्पीड। साथ ही में Airtel Xstream Fiber के अंदर जो मुझे सेकंड प्रॉब्लम देखने को मिली वो मुझे कल ही देखने को मिली है। कल इसका इंटरनेट काम करना एकदम बंद कर गया था, यानी कि जो आपके डिवाइस कनेक्ट थे वो वहां पर कनेक्ट तो हो रहे थे, बट वहां पर नो इंटरनेट शो हो रहा था। और गाइस जो राउटर की जो एलईडी लाइट होती है वो भी वहां पर चलना बंद हो गई थी। बट गाइस जब मैंने इस प्रॉब्लम के बारे में उस बंदे से कॉन्टेक्ट किया जिसने यहाँ पर इंस्टॉल किया था, तो गाइस उसने बोला कि इसको बॉक्स को मेंटेनेंस के अंदर चल रहा है तो कुछ समय के बाद ठीक हो जाएगा। तो गाइस वैसा ही हुआ, कुछ समय के बाद ये ऑटोमेटिकली फिर से ही काम करना स्टार्ट कर गया था। और गाइस आप 121 पर कॉल कर कर भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं, यहाँ पर सर्विस आपको काफी अच्छी दी गई है, तो सर्विस के बारे में काफी अच्छा है। सो गाइस कुछ समय के लिए इंटरनेट काम करना बंद कर गया था, वो बोल रहे थे कि जो उनका बॉक्स है वो मेंटेनेंस के अंदर चला गया था, बट वो काफी जल्दी ही ठीक हो गया था। तो आपके साथ भी कोई दिक्कत आए तो गाइस आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, वो आपको जल्दी ही ठीक कर देंगे। सो अभी कोई और दिक्कत देखने को नहीं मिली थी इसके अंदर। और गाइस अगर हम नेक्स्ट स्पीड की बात करें तो स्पीड काफी अच्छी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। जितनी स्पीड ये बोलते हैं उतनी तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। थोड़ा अपलोड के अंदर ऊपर नीचे हो सकता है, बट स्पीड आपको सही से देखने को मिल जाती है। बट अगर आप वाईफाई से दूर जाओगे, कुछ ज्यादा ही दूर जाओगे, तो यहाँ पर आपकी स्पीड घट जाती है। तो गाइस आपको थोड़ा पास रहना होगा वाईफाई के। गाइस खास बात यही है कि अगर आपका जो डिवाइस है वो 5 गीगाहर्ट्ज सपोर्ट करता है तो आपको स्पीड ज्यादा देखने को मिलेगी, बट अगर आपका सिर्फ 2.4 गीगा बैंड को सपोर्ट करता है तो यहाँ पर आपको कम स्पीड देखने को मिलेगी, बट आप इस स्पीड को लैन केबल से बढ़ा सकते हो। इसके Installation के अंदर मुझे काफी सारी दिक्कत देखने को मिली थी, वो काफी ज्यादा डिले हो गया था। उस चीज को मैं पूरा एक्सप्लेन कर चुका हूं, आपको क्या क्या देखने को मिलता है Installation के अंदर, क्या दिक्कत आती है, और वहां पर मैंने एक Speed Test भी कर दिया था, तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं, चैनल के अंदर देखने को मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मैं लिंक डाल दूंगा। और अगर अभी हम इसकी स्पीड की बात करें आफ्टर 15 डेज, तो आपको वही स्पीड देखने को मिलेगी जो आपको डे 1 पर देखने को मिली है। तो स्पीड घटी नहीं है, स्पीड वही है। सो गाइस यहाँ पर मैं आपको एक बार फिर से Speed Test करके दिखवा देता हूँ 2.4 गीगा के अंदर भी और 5 गीगा के अंदर भी कि आपको कितनी स्पीड देखने को मिलेगी। सो गाइस सबसे पहले हम Speed Test करेंगे 5 गीगा वाले बैंड के अंदर कि आपको कितनी स्पीड देखने को मिलेगी 5 गीगा बैंड के अंदर। सो गाइस सबसे पहले हम करते हैं इसी का Speed Test और यहाँ पर हम देखते हैं आपको 5 गीगा वाले के अंदर कितनी स्पीड देखने को मिलेगी, और उसके बाद देखेंगे आपको 2.4।
गीगा वाले के अंदर कितनी स्पीड देखने को मिलेगी। सो गाइस सबसे पहले हम Speed Test करेंगे 5 गीगा बैंड की, उसके बाद हम Speed Test करेंगे 2.4 गीगा बैंड की। तो गाइस सबसे पहले हम करने जा रहे हैं यहाँ पर 5 गीगा बैंड की स्पीड और यहाँ पर आपको कितनी देखने को मिलेगी ये आपकी स्क्रीन के ऊपर एक स्क्रीनशॉट आ जाएगा, तो मैं यहाँ पर डाल दूंगा। सो भाई 100 एमबीपीएस का ये वाला मेरा प्लान है और यहाँ पर मुझको 100 एमबीपीएस मिलनी चाहिए थी स्पीड। और देखते हैं अब यहाँ पर Speed Test के अंदर आपको कितनी स्पीड देखने को मिली है 5 गीगा बैंड के अंदर। सो भाई जो मुझे स्पीड देखने को मिली है यहाँ पर जो डाउनलोडिंग स्पीड है 122 एमबीपीएस देखने को मिली है और जो अपलोडिंग की स्पीड है वो 75 एमबीपीएस देखने को मिली है, यानी कि 100 एमबीपीएस की स्पीड थी बट यहाँ पर 122 एमबीपीएस डाउनलोडिंग की स्पीड 5 गीगा बैंड के अंदर आपको देखने को मिलती है। सो गाइस अब मैंने कनेक्ट कर लिया है 2.4 गीगा वाले वाईफाई को। सो अब हम देखते हैं इसकी स्पीड आपको कितनी देखने को मिलती है। तो यहाँ पर गाइस अब हम फिर से एक बार टेस्ट करते हैं और यहाँ पर जो आपके सामने स्पीड आएगी वो देखते हैं कितनी है। वही सेम प्लान है 100 एमबीपीएस वाला और इसकी स्पीड अभी आपको कितनी देखने को मिलेगी और कितना फर्क होता है 2.4 वर्सेस 5 गीगा बैंड के अंदर। तो गाइस यहाँ पर जो स्पीड देखने को मिल रही है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कम है। तो गाइस यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन के ऊपर भी देख पाएंगे ये वाला स्क्रीनशॉट जो आपको डाउनलोडिंग की स्पीड देखने को मिली है 2.4 गीगा के अंदर सेम प्लान के अंदर वो है 43 एमबीपीएस और यहाँ पर जो अपलोडिंग की स्पीड है वो 51 एमबीपीएस देखने को मिली है। यानी कि गाइस आपका जो प्लान है 100 एमबीपीएस का उससे आपको आधी स्पीड देखने को मिलेगी अगर आप 2.4 गीगा ही सपोर्ट करता है। तो अगर आप इसको स्मार्ट टीवी के अंदर कनेक्ट करते हो, आपके मोबाइल के अंदर, आपके लैपटॉप के अंदर, तो गाइस अगर आपका सिर्फ 2.4 सपोर्ट करता है तो यहाँ पर आपको आधी स्पीड देखने को मिलेगी। बट अगर आपका 5 गीगा बैंड सपोर्ट करता है तो यहाँ पर आपको ज़्यादा स्पीड देखने को मिलेगी। बट गाइस यहाँ पर आप सबके लिए एक सोल्यूशन है। अगर जो आपका बैंड है या फिर आपका टीवी के अंदर, मोबाइल के अंदर या फिर लैपटॉप के अंदर वो सिर्फ 2.4 सपोर्ट करता है, 5 सपोर्ट नहीं करता है, तो गाइस यहाँ पर आप लैन केबल का यूज कर सकते हैं। अगर आप लैन केबल से यहाँ पर कनेक्ट करेंगे अपने मोबाइल को या फिर जिस भी डिवाइस को, सो गाइस उसकी स्पीड यहाँ पर बढ़ जाएगी। जैसा कि आपका जो प्लान है 100 एमबीपीएस का, तो यहाँ पर आपको लगभग तिरानवे से पिचानवे एमबीपीएस की स्पीड देखने को मिलेगी लैन केबल की मदद से। बट अगर आप सिर्फ 2.4 से कनेक्ट करोगे तो यहाँ पर गाइस आपको आपके प्लान से आधी स्पीड देखने को मिलेगी। बट गाइस अगर आपका 5 गीगा सपोर्ट करता है तो यहाँ पर आपको पूरी स्पीड देखने को मिलने वाली है। सो गाइस ये थी वो प्रॉब्लम्स और ये थे इसके Speed Test और यहाँ पर कुछ सोल्यूशन था। तो गाइस Airtel XStream fiber काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर आपको लैंडलाइन नंबर भी देखने को मिल जाता है, बट काफ़ी सारे एरिया के अंदर यहाँ पर इनकी लैंडलाइन के अंदर इनकमिंग कॉल की सुविधा बंद है। तो यहाँ पर आपको लैंडलाइन के अंदर भी दिक्कत देखने को मिल सकती है कि यहाँ पर इनकमिंग की सुविधा बंद है, लैंडलाइन के अंदर आउटगोइंग चलती है, बट ये काफ़ी जल्दी इसके ऊपर काम कर रहे हैं और यहाँ पर इनकी इनकमिंग भी चल जाएगी। सो गाइस आप Airtel XStream fiber के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। Thanks for watching.